हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यूटूब चनल पर तो गाईस आज के सुड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर वाटसब पर प्रोफाइल फोटो यानि कि डीपी नहीं लग रही है तो कैसे इस प्रॉलम को सॉल करेंगे तो गाईस वीडियो में बने रहे है वीडियो को लाइक और सेयर कर देना साथ में यूटूब चनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए आगे भी आप ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो पाने वाले हैं तो गाईस सबसे पहले आपको जाना है अपने सेटिंग में सेटिंग में जाने के बाद अब आपको आजाना है नीचे और यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी आप मैनेजमेंट आप मैनेजर तो इस सभी मुआल में होती है आपको बसी सेटिंग को खोजना है और इस पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद सबसे उपर app list पर क्लिक करना है जैसे क्लिक करेंगे सबी apps यहाँ पर आ जाएँगे अगर आपको ऐसी कोई setting नहीं मिले तो आप में comment box में जरूर बताना तो देखें यहाँ पर आने के बाद आपको आजाना है W पर तो आते हम सबसे नीचे तो यहाँ पर WhatsApp आपको मिल जाएगा WhatsApp पर कर देना है Click Click करने के बाद Storage Usage पर Click करना है फिर Clear Cage कर देना है फिर आ जाना है Back और देखे बीच में लिखा हुआ है Force Stop आपको Force Stop पर क्लिक करके Force Stop कर देना है फिर नीचे देखेंगे तो यहाँ पर देखेंगे परमीशन का एक देखेंगे आपको सेटिंग मिलेगी परमीशन पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगर आपने Storage और Camera इन दोनों को देखेंगे यहाँ पर Allow नहीं किया है तो Allow कर देना है Allow करने के लिए आपको क्लिक करना है और फिर allow पे click कर देना है बैक आजाना है allow हो जाएगा इतना सब कुछ करने के बाद आजाना है आपको simply back और अब चलिए अपने whatsapp को हम open करते हैं फिर उपर की side three dot पर click करते हैं फिर setting पर click करते हैं और अब click करते हैं उपर यहाँ पर अपने profile पर और फिर आप camera पर click करते हैं जैसे ही click करेंगे आपको यहाँ पर camera और gallery का option आजाएगा आपको gallery पर click करके अपने photo को select कर लेना है तो चलिए मैं select करता हूँ तो guys यहाँ से देखे मैं photo select कर लेता हूँ फिलेक्ट करने के बाद नीचे done पर click कर देना है जैसे done पर click करेंगे देखे यहाँ पर हमारा profile photo जो है लग चुका है अगर इतना करने के बाद भी photo नहीं लग रहा है तो आपको क्या करना है अपने mobile को एक बार switch off करके switch on करना है यहाँ फिर restart भी कर सकते हैं दोनों में से कोई एक कर लेना तो guys आज की video बस इतना ही video को like और share कर देना साथ में YouTube चैनल को भी subscribe कर लीजिए thank you have a nice day